अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Tandoori Roti ki recipe. बिल्कुल वही बनकर तैयार होगी जो हम स्ट्रीट में खाते हैं, बाहर जाकर ढाबा में या रेस्टोरेंट वगैरह में तंदूरी रोटी खाते हैं, बिल्कुल वैसे ही बनकर ये तैयार होती है। तो आप इस रेसिपी को फॉलो करें, सेम Ingredients के साथ फॉलो करें तो बहुत ही मज़े की आपकी जो रोटियाँ हैं बन के तैयार होंगी। तो चलिए स्टार्ट करें। यहाँ पर देखिए मैंने लिया है टू और हाफ़ कप, मतलब कि टू एंड हाफ़ कप यहाँ पर मेरे पास ऑल pourpose flour है, मैदा है, ठीक है। आप चाहें तो आधा गेहूं का आटा और आधा मैदा इस्तेमाल कर सकते हैं, हाफ एंड हाफ इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर एक टेबल स्पून मैंने डाल दिया है शक्कर और वन टीस्पून नमक ऐड किया है। और यहाँ पर मैं हाफ़ कप ऐड कर रही हूँ दही। तो दही आपने रूम टेम्परेचर पे लेना है, ठीक है, फ्रिज का निकाला हुआ नहीं इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून baking powder और उसी के साथ हाफ़ टी स्पून baking soda इस्तेमाल कर रही हूँ, ठीक है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से डालने के बाद हम इसे मिक्स कर लेंगे। तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे पहले। तो हमें इसका आटा लगाना है, बहुत ही हम सॉफ्ट आटा लगाएंगे इसका। तो अब देखिए मैंने इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया। तो जिस कप से मैंने दही लिया था उसी कप से मैंने पानी ले लिया है और ये हम डालेंगे थोड़ा-थोड़ा और इसे इस तरीके से गूंदते जाएंगे, नीड करेंगे अच्छी तरीके से, ठीक है। तो थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करते जाएं आप और इसे अच्छी तरीके से गूंद लें। तो यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो दही का कप था वो उससे मैंने पूरा ही पानी यहाँ पर इस्तेमाल कर लिया है, ठीक है। तो जो दही के कप से आप इस्तेमाल कर लें अगर आप सेम मेजरमेंट से मैदा इस्तेमाल कर रहे हैं तो, ठीक है। तो बस इसे अच्छी तरीके से नीड करेंगे, गूंदेंगे और हल्का सॉफ्ट आटा लगाएंगे हम इसका। तो इसमें मैं ऐड कर रही हूँ दो टेबल स्पून के बराबर ऑयल। ऑयल को ऐड करने के बाद अच्छी तरीके से नीड कर लेंगे इसे। बहुत ही सॉफ्ट आटा लगाएंगे, सॉफ्ट लगाएंगे तो हमारी जो रोटियां हैं ना बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार होंगी, ठीक है। तो इस तरीके से अच्छी तरीके से नीड कर लें आप। तो यहाँ पर देखिए आटा मैंने अच्छी तरीके से नीड कर लिया है, गूंद लिया है। अब इसे क्या करेंगे, ये रेडी हो चुका है। तो इसे क्या करेंगे, रख देंगे। तो पहले हल्का सा मैं क्या करूँगी, ऑयल से इसे ग्रीस कर लूँगी ऊपर से। और देखिए इस तरीके से मैंने ग्रीस किया। और अब क्या करेंगे, हम इसे कवर करेंगे और कवर करके रख देंगे करीब दो से ढाई घंटे के लिए इसी तरीके से रूम टेम्परेचर पे, ठीक है, ताकि हमारा जो आटा है वो राइज हो जाए, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए दो से ढाई घंटे गुजर चुके हैं और ये जो हमारा जो आटा है बिल्कुल सेट हो चुका है। और ये देखिए हल्का हल्का सा इसमें फूलापन भी आ चुका है, मतलब कि एयर इसमें फॉर्म हो गई है। तो बस अब क्या करेंगे, इसे एक दो बार इस तरीके से गूंद लेंगे, एक दो पंचेस लगा देंगे। तो बस ये हो गया। तो अब क्या करेंगे, छोटी छोटी लोइयाँ तोड़ लेंगे। तो रोटी जो हम बनाते हैं जिस साइज़ की, उससे थोड़ी सी बड़ी, मतलब कि थोड़ी सी बड़ी हमें इसमें लोइयाँ ले लेनी है, ठीक है। तो इस तरीके से मैं सारा ही बना लूँगी, ये देखिए।
इस साइज़ में मैंने बनाया है, आप जितनी बड़ी रोटियाँ बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आपने लोइयाँ तोड़ लेनी है, ठीक है। तो इस तरीके का मैंने बनाया है। तो अब इसे क्या करेंगे, बनाते जाएंगे और साइडों पर रखते जाएंगे। तो करीब उतने आटे में जो हमारा जो लोई बनी है वो कम से कम आठ से नौ बनेंगे, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, हमें इसे बेलना है। तो हल्का सा इसे डस्ट कर लेंगे और इस तरीके से प्रेस करके हल्का सा बढ़ा लेंगे हम इसे। बस इस तरीके से हल्का सा बढ़ा लेंगे। और अब देखिए मैंने इसे बढ़ा लिया। अब क्या करेंगे, हल्का सा flour डस्ट करेंगे। इस तरीके से करने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसे बेल लेंगे। तो इसे रोलर की मदद से इस तरीके से बेल लेंगे। तो आप चाहें तो इसे गोल भी रख सकते हैं, आप चाहें तो इसे ओवल शेप में भी कर सकते हैं, इस तरीके से थोड़ा सा लंबा कर सकते हैं। तो मैं इस तरीके से कर रही हूँ, आप चाहें तो इसे गोल भी रख सकते हैं या किस भी शेप में आप इसे बना सकते हैं, ठीक है। तो बस ये देखिए इस तरीके से मैंने ओवल शेप में बहुत ही बड़ा नहीं और थोड़ा सा मैंने पतला ही रखा है, बहुत मतलब थिन रखा है मैंने रोटी को। अगर आप चाहते हैं तो आप इसे क्या करें, थोड़ा सा मोटा रख सकते हैं, थोड़ा थिक इसकी जो मोटाई है वो रख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हरा धनिया मैंने लगा लिया और अब क्या करेंगे, इसे रोलर की हेल्प से इस तरीके से प्रेस करते जाएंगे ताकि अच्छी तरीके से स्टिक हो जाए। तो बस ये रेडी है। तो अब इसे क्या करेंगे, फ्लिप कर लेंगे। अब देखिए इस तरीके से फ्लिप करने के बाद अब क्या करेंगे, इसे रख देंगे फिर से रोलिंग सरफेस पर उल्टा करके। और देखिए कितना पतला मैंने इसे बेला है, तो आप चाहें तो थिकनेस इसकी बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, इसके जो बैक साइड है जो हमने फ्लिप किया है उस पर हम क्या करेंगे, पानी लगा लेंगे। तो पानी का अच्छा अमाउंट हम इसमें लगाएंगे ताकि जो हम ये तवे पर डालें ना, क्योंकि हम इसे ओवन में नहीं बना रहे हैं, तो अगर ये हम तवे पर डालें तो अच्छी तरीके से स्टिक हो जाए, वो गिरे नहीं इसे कुक करते समय, ठीक है। तो अच्छी तरीके से पानी का अमाउंट आपने अच्छे तरीके से लगाना है, ठीक है। तो ये देखिए मैंने अच्छी तरीके से इसमें पानी लगा लिया और दूसरी तरफ मैंने तवे को गर्म करने रख दिया है। तो रोटियों को इस तरीके से उठा लेंगे। तो ये देखिए, और जो देखिए गरम तवे पे हम इस तरीके से डाल देंगे इसके ऊपर, बहुत ही एहतियाती से डालें आप। और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे, लो से थोड़ा सा ज़्यादा आप रख सकते हैं, ठीक है। और ज़्यादा हाई पे रखेंगे तो बबल्स बहुत जल्दी जल्दी इसमें फॉर्म हो जाएंगे और ये नीचे से अंदर से कच्ची रह जाएंगी, ठीक है। तो बिल्कुल मीडियम हाई फ्लेम पे आपने इसे कुक करना है। तो देखिए बबल्स आ रहे थे इसके ऊपर। तो अब क्या करेंगे, इसे तवे को इस तरीके से फ्लिप कर लेंगे हम, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से घुमाते जाएंगे ताकि चारों तरफ से अच्छा सा कलर आ जाए। तो ये देखिए कितना अच्छा सा इसमें ब्राउन स्पॉट्स नज़र आ रहे हैं, बहुत अच्छी तरीके से कुक हो गई है। ये देखिए मैं इसे दिखा रही हूँ आपको, ये देखिए बस ये रेडी हो चुकी है। तो अब इसमें थोड़ा सा बटर जो है वो इस तरीके से ग्रीस कर लेंगे। आप ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, आप देसी घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। हल्का सा मैंने बटर से ग्रीस कर लिया। अब इसकी साइडें जो हैं वो छुड़ा लेंगे, क्योंकि हमने पानी से स्टिक किया था तो ये तवे पे स्टिक हो जाएंगी। तो इस तरीके से छुड़ा लेंगे। और इसकी बैक साइड देखिए, बहुत ही मज़े की रोटियां बनकर तैयार होती हैं। तो आप सेम रेसिपी फ़ॉलो करें, सेम Ingredients के साथ फॉलो करें, बहुत ही मज़े की बनेगी, ठीक है। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।